HareKrishna. तो अभी हम भगवद गीता के छठे अध्याय के अंतर्गत श्लोक संख्या छत्तीस पर विचार करेंगे। असंयतात्मना योगो दुष्प्राप इति मे मतिः, वश्यात्मना तु यतता शक्यो वाप्तुम उपायतः। तो यहाँ पर भगवान कह रहे हैं असंयत आत्मना योगो दुष्प्राप, जो आ, अपने मन को बस में नहीं करता है उसके लिए योग दुष्प्राप है। दुष्प्राप का मतलब है मुश्किल है प्राप्त करना, योग की प्राप्ति करना मुश्किल है। इति मे मति ही, ऐसा मेरा मत है। वश्या आत्मना तो यतता, लेकिन जिसने अपने मन को बस में किया है और फिर वो प्रयत्न करे यतता शक्यो अवाप्तुम उपायतः, तो उपाय पूर्वक जो है फिर वो प्राप्त कर सकता है। अब हम सुनेंगे प्रभुपाद तात्पर्य में क्या लिखते हैं। श्रील प्रभुपाद की जय। भगवान घोषणा करते हैं कि जो व्यक्ति अपने मन को भौतिक व्यापारों से विलग करने का समुचित उपचार नहीं करता, उसे आत्म साक्षात्कार में शायद ही सफलता प्राप्त हो सके। भौतिक भोग में मन लगाकर योग का अभ्यास करना मानो अग्नि में जल डालकर उसे प्रज्वलित करने का प्रयास करना हो। मन का निग्रह किए बिना योगाभ्यास समय का अपव्यय है। योग का ऐसा प्रदर्शन भले ही भौतिक दृष्टि से लाभप्रद हो, किंतु जहाँ तक आत्म साक्षात्कार का प्रश्न है ये सब व्यर्थ है। अतः मनुष्य को चाहिए कि भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में निरंतर मन को लगाकर उसे बस में करे। कृष्ण भावनामृत में प्रवृत्त हुए बिना मन को स्थिर कर पाना असंभव है। कृष्ण भावना भावित व्यक्ति बिना किसी अतिरिक्त प्रयास के ही योगाभ्यास का फल सरलता से प्राप्त कर लेता है, किंतु योगाभ्यास करने वाले को कृष्ण भावना भावित हुए बिना सफलता नहीं मिल पाती। हाँ, यहाँ पर श्रील प्रभुपाद का तात्पर्य समाप्त हुआ। अब हम सुनेंगे श्री भगवान ने कहा में इस श्लोक की कैसी व्याख्या हुई है। पिछले श्लोक में श्री कृष्ण ने कहा था कि मन को वश में करना यद्यपि कठिन है, परंतु उसे अभ्यास तथा वैराग्य के द्वारा वश में किया जाता है। उस समय अर्जुन के मन में प्रश्न उठा कि क्या कोई ऐसा उपाय है कि मन को वश में ना करना पड़े तथा योग में सफलता प्राप्त हो जाए। अंतर्यामी होने के कारण श्री कृष्ण अर्जुन के प्रश्न को समझ गए। अतः उन्होंने इस श्लोक में बताया है कि यदि मन को वश में ना किया जाए तो योग में सफलता प्राप्त करना कठिन है। इस श्लोक में श्री कृष्ण की दो अत्यंत महत्वपूर्ण शिक्षाएं हैं जिनकी हम क्रमपूर्वक चर्चा करेंगे।
इस श्लोक की प्रथम पंक्ति के शब्द हैं, ये पहली शिक्षा है। इस श्लोक की प्रथम पंक्ति के शब्द हैं, असंयत आत्मना योगो दुष्प्राप इति मे मति ही, अर्थात मन को बस में किए बिना योग में सफलता प्राप्त करना कठिन है। हम्म। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि योग की सफलता मन को बस में करने पर निर्भर है। यहाँ पर श्री कृष्ण योग सिद्धियों की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर तो श्री कृष्ण योग की पूर्ण सफलता की बात कर रहे हैं। योग की पूर्ण सफलता का अर्थ है हृदय में श्री कृष्ण का दर्शन करना। श्री कृष्ण का हृदय में दर्शन कोई कल्पना नहीं है। यह कोई ऐसी बात नहीं है कि जो व्यक्ति अपने मन में जैसी भावना करे उसे वैसा ही रूप दिखाई देगा। योग विधि का अर्थ है कि हृदय के अंदर श्री कृष्ण का जो भी रूप विराजमान है उसी रूप को देखना। इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, भगवान घोषणा करते हैं कि जो व्यक्ति अपने मन को भौतिक व्यापारों से विलग करने का समुचित उपचार नहीं करता है उसे आत्म साक्षात्कार में शायद ही सफलता प्राप्त हो सके। भौतिक भोग में मन लगाकर योग का अभ्यास करना मानो अग्नि में जल डालकर उसे प्रज्वलित करने का प्रयास करना है इति। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं इति मे मति ही, अर्थात ऐसा मेरा विचार है। ये बात समझने की है कि गीता में श्री कृष्ण ने अपना विचार दिया है। चूँकि श्री कृष्ण का ज्ञान पूर्ण है, अतः श्री कृष्ण के विचारों में कोई कमी नहीं है। हम यदि अपने विचार देते हैं तो वे विचार हमारे सीमित अनुभव के आधार पर होते हैं, अतः उन विचारों का कोई महत्व नहीं है। कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि गीता में श्री कृष्ण के ऐसे विचार हैं, परंतु मेरा विचार तो ऐसा है। ये बहुत बड़ा ज्ञान है। श्री कृष्ण के विचार के सामने हमारे विचारों का कोई महत्व नहीं है। गीता के अनेक व्याख्याकारों ने अपने विचार मिला दिए हैं। इस प्रकार गीता का संदेश दूषित हो गया है। ये उसी प्रकार है कि दूध में यदि सर्प अपना मुख लगा देता है तो दूध विषैला हो जाता है। यद्यपि दूध की मात्रा बहुत अधिक होती है तथा सर्प के विष की मात्रा एक बूंद से भी बहुत कम होती है, परंतु विष की इतनी सूक्ष्म मात्रा भी दूध की बहुत अधिक मात्रा को विषैला कर देती है। उसी प्रकार गीता में यदि हम अपने विचारों की थोड़ी सी भी मात्रा मिला देते हैं तो गीता का पूरा संदेश दूषित हो जाता है। इसीलिए श्रील प्रभुपाद ने गीता की जो व्याख्या लिखी है उसका नाम रखा है भगवद्गीता यथारूप। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि उनके विचार से मन को बस में किए बिना योग की सफलता प्राप्त होना संभव नहीं है।
अब दूसरी शिक्षा, हम्म, श्लोक की दूसरी पंक्ति के शब्द हैं, वश्य आत्मना तो यतता शक्यो अवाप्तुम उपायतः, अर्थात मन को बस में करके उपाय से प्रयत्न करने पर सफलता मिल सकती है। हम्म, तो सबसे पहली आवश्यकता क्या है? मन को बस में करना। यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं वश्य आत्मना, अर्थात जो व्यक्ति मन को बस में करता है वही योग के मार्ग में कदम रखता है। इसका अर्थ है कि ध्यान योग का प्रारंभ मन को बस में करने से होता है। इस संबंध में योग पथ नामक पुस्तक में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, मन को कुछ न कुछ सोचने में लगाए रखना चाहिए और यदि यह श्री कृष्ण के विषय में नहीं सोचता रहता तो यह माया के विषय में अवश्य सोचता होगा इति। श्रील प्रभुपाद की इस बात से पता चलता है कि मन को कभी भी खाली ना रखा जाए। कहा जाता है कि खाली दिमाग शैतान का घर है। अब दूसरी आवश्यकता क्या है? दूसरी आवश्यकता है कि उचित उपाय किया जाए। यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि ध्यान योग में उचित उपाय की आवश्यकता है। मन को बस में कर लेने के बाद ध्यान का जो विषय है वो शून्य अथवा बिंदु नहीं होना चाहिए। ध्यान के विषय श्री कृष्ण ही हैं। यदि उपाय गलत होता है तो उसी दिशा में प्रयास करने पर कोई फल नहीं प्राप्त होता है। इस संबंध में योग पथ नामक पुस्तक में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, मैं ध्यान करने के लिए बैठूं और अपने मन को श्री कृष्ण पर केंद्रित करूं तो यह प्रशंसनीय है, किंतु अनेक योग समितियां हैं जो अपने छात्रों को शून्य या किसी रंग पर मन को एकाग्र करने की शिक्षा देती हैं। अर्थात वे विष्णु के स्वरूप पर एकाग्र करने के लिए नहीं कहती, मन को किसी निराकार या शून्य पर केंद्रित करने का प्रयास अति कठिन तथा कष्टप्रद है। श्री कृष्ण ने भगवद गीता के बारहवें अध्याय में बारह पाँच कहा है, जिन लोगों के मन परमेश्वर के अव्यक्त निराकार स्वरूप के प्रति आसक्त हैं उनके लिए प्रगति कर पाना अत्यंत कष्टप्रद है। देहधारियों के लिए उस क्षेत्र में प्रगति कर, कर पाना सदैव दुष्कर होता है इति। भक्तगण मंदिर में श्री कृष्ण के स्वरूप पर ध्यान एकाग्र करने का प्रयास करते हैं। शून्य पर एकाग्र होना अति दुष्कर है और स्वभावतः मन अति चंचल है। अतएव शून्य पर एकाग्र होने के बजाय मन कुछ और ढूंढता है। अतएव निर्विशेष शून्य पर ध्यान निर्विशेष शून्य पर ध्यान केवल समय का अपव्यय है। मैं यौगिक ध्यान की कक्षा खोलकर लोगों से बैठने तथा इस तरह से नाक दबाने के लिए धन ले सकता हूँ, किंतु यदि मेरे विद्यार्थी योगाभ्यास के असली लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाते तो वे अपने समय तथा धन का अपव्यय करते हैं तथा मैं उन्हें ठगता हूँ। अतएव मनुष्य को स्थायी रूप से तथा निरंतर श्री कृष्ण के रूप में मन को केंद्रित करना चाहिए। यही समाधि कहलाती है। कृष्ण भावनामृत में मन को भगवान की दिव्य सेवा में निरंतर व्यस्त रखते हुए नियंत्रित किया जाता है। जब तक मनुष्य कृष्ण भावनामृत में नहीं लगता, तब तक वह मन को स्थायी रूप से नियंत्रित नहीं कर सकता। कृष्ण भावना भावित व्यक्ति बिना किसी पृथक प्रयास के योगाभ्यास का फल आसानी से प्राप्त कर लेता है, किंतु योगाभ्यास करने वाला व्यक्ति कृष्ण भावना भावित हुए बिना सफलता प्राप्त नहीं कर सकता इति। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि उचित उपाय के द्वारा ही योग में सफलता प्राप्त होती है तथा वह उचित उपाय है कि श्री कृष्ण के ही रूप का ध्यान किया जाए, किसी निराकार या शून्य का ध्यान ना किया जाए। फिर तीसरी आवश्यकता है कि प्रयत्न भी किया जाए। अभी तक हमने चर्चा की कि श्री कृष्ण के अनुसार पहली आवश्यकता है कि मन को बस में किया जाए। फिर दूसरी आवश्यकता है कि उचित उपाय किया जाए कि केवल श्री कृष्ण का ही ध्यान किया जाए, निराकार या शून्य का नहीं। अब तीसरी आवश्यकता है कि प्रयत्न किया जाए यतता अर्थात प्रयत्न करते हुए। भागवत चार तेईस चार में कहा गया है कि पारिवारिक जीवन से निवृत्त होकर महाराज पृथु ने वानप्रस्थ जीवन के नियमों का कड़ाई से पालन किया और वन में कठिन तपस्या की। वे इन कार्यों में उसी गंभीरता से जुट गए जिस समय जिस तरह वे पहले शासन चलाते थे। उक्त श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, जिस तरह पारिवारिक जीवन बिताते समय सक्रिय रहना अति आवश्यक है, उसी तरह पारिवारिक जीवन से निवृत्त होने पर मन तथा इंद्रियों को बस में रखना अति आवश्यक है। ऐसा तभी संभव है जब मनुष्य अपने आप को पूरी तरह भगवान की भक्ति में लगाए रखे। वास्तव में वैदिक सामाजिक व्यवस्था का उद्देश्य मनुष्य को अंततः भगवान के धाम वापस जाने के योग्य बनाना है। गृहस्थाश्रम एक प्रकार से नियमित जीवन के साथ साथ इंद्रिय तृप्ति के लिए छूट है। इसका उद्देश्य जीवन के बीच में ही विरक्त होकर तपस्या में पूरी तरह से संलग्न होना है, जिससे सदा सदा के लिए भौतिक इंद्रिय तृप्ति से छुटकारा मिल जाए।
फलता जीवन की वानप्रस्थ अवस्था में तपस्या पर अत्यंत बल दिया जाता है। महाराज पृथु ने वानप्रस्थ जीवन के समस्त नियमों का सही सही पालन किया, जिसे वैखानस आश्रम कहते हैं। वानप्रस्थ जीवन में विधि विधानों का कठोरता से पालन किया जाता है। दूसरे शब्दों में महाराज पृथु जीवन के हर क्षेत्र में आदर्श चरित्र थे। हम्म, इति भागवत चार तेईस पाँच में कहा गया है। तपोवन में महाराज पृथु कभी वृक्षों के तने तथा जड़ें खाते रहे तो कभी फल तथा सूखी पत्तियां। कुछ हफ्तों तक उन्होंने केवल जल पिया। अंत में वे केवल वायु पीकर उसी से निर्वाह करने लगे इति। उक्त श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, भगवद गीता में योगियों को सलाह दी गई है कि वे जंगल में एकांत में जाकर पवित्र स्थान में अकेले रहें। पृथु महाराज के आचरण से हम समझ सकते हैं कि जब वे जंगल में गए तो उन्होंने कुछ भक्तों या शिष्यों द्वारा शहर से भेजा गया किसी प्रकार का पका भोजन नहीं खाया। जैसे ही कोई जंगल में रहने का व्रत लेता है, उसे केवल कंद मूल तने, फल, सूखी पत्तियां या प्रकृति द्वारा प्रदत्त वस्तुएं खानी चाहिए। पृथु महाराज ने जंगल में रहने के लिए इन नियमों का कठोरता पूर्वक हाँ, पालन किया। अतः वे सूखी पत्तियों के अतिरिक्त कुछ भी नहीं खाते थे और थोड़े से जल के अतिरिक्त कुछ पीते भी नहीं थे। कभी कभी तो वे केवल हवा पीकर ही रह जाते थे। कभी कभी वे वृक्षों के कुछ फल खा लेते थे। इस प्रकार वे जंगल में रहकर भोजन के मामले में कठिन तपस्या करने लगे। दूसरे शब्दों में, जो आध्यात्मिक जीवन में उन्नति चाहता है उसे अधिक भोजन नहीं करना चाहिए। श्रील रूप गोस्वामी शासन के मंत्री पद से अवकाश पाने के बाद वृंदावन गए और महाराज पृथु की भांति एक वृक्ष के नीचे रहने लगे। तब से अनेक लोग रूप गोस्वामी के चरित्र का अनुकरण करके वृंदावन गए हैं, किंतु आध्यात्मिक जीवन में उन्नति करने के बजाय उनमें से अनेक भौतिक आदतों में फंस गए हैं और वृंदावन जाकर भी अवैध यौनाचार, द्यूत क्रीड़ा तथा नशे के शिकार हुए हैं। अब कृष्ण भावनामृत आंदोलन का सूत्रपात पाश्चात्य देशों में किया गया है, किंतु पाश्चात्य वासियों के लिए संभव नहीं कि वे जंगल जाकर वैसी ही कठिन तपस्या करें जैसी पृथु महाराज या रूप गोस्वामी ने की थी। तो भी पाश्चात्यवासी या अन्य लोग श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर का अनुसरण मंदिर में रहकर कर सकते हैं, क्योंकि मंदिर का वास जंगल वास से परे है।
वे कृष्ण प्रसाद के अतिरिक्त कुछ ना ग्रहण करने का व्रत ले सकते हैं, विधि विधानों का पालन कर सकते हैं और प्रतिदिन सोलह माला हरे कृष्ण मंत्र का जाप कर सकते हैं। इस प्रकार उनका आध्यात्मिक जीवन कभी भी विचलित नहीं होगा। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि योगी को सफलता की प्राप्ति प्रयत्न करने से ही होती है। तो यहाँ पर भगवान कह रहे हैं, असंयतात्मना योगो दुष्प्रापित में मति ही, कि जिसने अपने मन को बस में नहीं किया है तो उसके लिए योग दुष्प्राप है। तो योग का मतलब क्या है? श्री कृष्ण के साथ योग, श्री कृष्ण के साथ मिलन, यही योग है। तो जो व्यक्ति अपने मन को बस में नहीं करता तो श्री कृष्ण के साथ उसका योग, हाँ, श्री कृष्ण के साथ उसका संबंध, हाँ, दुष्प्राप है। तो दुष्प्राप क्यों दुष्प्राप? क्योंकि आप अपने मन, हाँ, से ही, हाँ, जुड़े हुए हैं। हाँ, अगर आप मन को बस में नहीं करते हैं, इसका मतलब मन के बस में रहते हैं। तो अगर आप अपने मन के बस में रहते हैं, मन जैसा चाहता है वैसा ही आप करते हैं, हाँ, तो श्री कृष्ण का योग दुष्प्राप्त है। हाँ, तो श्री कृष्ण सोचते ही नहीं, हाँ, ऐसे व्यक्ति से मिलना, हाँ, जो अपने मन को बस में नहीं कर पाया। जब अपने मन को बस में नहीं कर पाया तो मन में जो राग और द्वेष होते हैं उनके अनुसार फिर हर व्यक्ति कार्य करता है। हमारे मन को कुछ अच्छा लगता है और कुछ अच्छा नहीं लगता है, तो उसका कोई कारण नहीं होता है, कोई आधार नहीं होता है। लेकिन हम अपने मन के अनुसार, हाँ, जो है किसी चीज़ को अच्छा समझते हैं और किसी चीज़ को बुरा समझते हैं। तो भगवान कहते हैं दुष्प्रापित में मति वश्यात्मना तो यतता। हाँ, तो जो व्यक्ति, हाँ, मन को बस में कर चुका है, इसके बाद फिर यतता, यतता का मतलब प्रयास कर रहा है, हाँ, शक्यो वा तुम उपायतः, और फिर उचित उपाय से, हाँ, योग प्राप्त कर सकता है। तो यहाँ पर भगवान तीन बातें बता रहे हैं। वर्ष्यात्मना, पहली बात है कि अपने मन को बस में करना है। हम्म, हाँ, तो श्री कृष्ण की प्राप्ति के लिए वो अपने मन को बस में करे। हम्म, और चूँकि यहाँ भगवान ध्यान योग की विधि बतला रहे हैं, तो ध्यान योग की विधि में तो पूरी तरह से अपने मन को बस में करना है, क्योंकि उसको फिर अपने घर परिवार वालों से कोई संबंध नहीं रखना। हाँ, तो वश्यात्मना तो यतता, इसलिए भगवान कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति ये मन को वश में कर ले और फिर प्रयास करे, हम्म, यतता, हाँ, तो कोई व्यक्ति कर सकता है। हम्म, वश्यात्मना तो यतता सबको अब आप तुम उपाय था, आप उपाय था का मतलब उपाय भी करना है। हम्म, तो अनेक प्रकार के उपाय होते हैं श्री कृष्ण को प्राप्त करने के लिए, अनेक प्रकार के उपाय होते हैं। तो उन उपायों, उपायों का भी हमें सहारा लेना चाहिए। हम्म, तत्तत् कर्म प्रवर्तनात्, हाँ, संग त्यागात सतो वृत्ते षड्भिर्भक्तिर प्रसिद्ध्यति, हाँ, उत्साहान निश्चयाध्यार्यात। तो तत्तत् कर्म प्रवर्तनात् का मतलब क्या है कि उन उन कार्यों में हमें लगना चाहिए, तत्तत् कर्म प्रयत्नात्, हम्म, तो उन कार्यों में लगना चाहिए जो कि श्री कृष्ण के अनुकूल हैं। तो इसे कहते हैं उपायता। तो प्रयास भी करना है और फिर उसका उपाय भी करना है, हैं? तो तीन बातें हैं श्री कृष्ण को प्राप्त करने की, तीन बातें हैं। पहली बात है वश्यात्मना, कि वो अपने मन को वश में करे। फिर दूसरी बात है आ, यतता शक्यो अब आप तुम, कि अगर कोई प्रयास करे है, तो यत्नपूर्वक है, अगर वो प्रयास करे तो श्री कृष्ण को प्राप्त हो सकता है। एक तो ये है। हम्म, और फिर उपायतः, उपायतः का मतलब है कि अनेक प्रकार के उपाय। तो उपाय भी आ, हाँ, हमारी परिस्थिति के अनुसार अनेक प्रकार के होते हैं। हाँ, जैसे कि पृथु महाराज का हाँ, हमने वर्णन किया तो SHRIMADBHAGWATAM में हाँ, उनका चरित्र हाँ, का वर्णन आता है। तो हाँ, वे जो है वन में, चूँकि वन में थे तो वन में भोजन आ, वैसे नहीं मिलता है जैसा हम चाहते हैं। और विशेष रूप से राजा पृथु महाराज, तो पृथु महाराज जब वन में गए तो फिर उन्होंने आ, ऐसा कोई उपाय नहीं किया कि आ, मंदिर में बना हुआ आ, प्रसाद उनको मिले, हम्म, या चूँकि राजा हैं वे जंगल में चले गए तो कोई उनको राजमहल से बनवा करके भोजन आ, उनके पास पहुंचाए। नहीं, पृथु महाराज जिस जंगल में आ, ये सब योगाभ्यास और तपस्या कर रहे हैं, हाँ, तो वो आ, कुछ विशेष ही महत्वपूर्ण है, विशेष ही महत्वपूर्ण है जहाँ पर वो आ, तपस्या कर रहे हैं। तो उन्होंने फिर जंगल में रह कर के ये नहीं विचार किया कि चूँकि वे राजा हैं तो कोई सेवक हाँ उनके महल में जा कर के उनके लिए भोजन आ, बनवा दे, हाँ, रानी साहिबा से भोजन बनवा दे, तो ऐसा नहीं हाँ सोचा उन्होंने। तो इसे कहते हैं उपाय था कि उन्होंने दूसरे उपाय किए जो उपाय उस समय के अनुसार थे। हाँ, तो क्या उपाय थे भोजन के? कंद मूल फल। हाँ, तो इन्हीं में से कुछ जो भोजन प्राप्त हो जाए तो उसी में ही वे अपना जो है जीवन निर्वाह करते थे। धन्यवाद। हरे कृष्णा।